इन दिनों राष्ट्रीय राजनीति में मोदी के मुकाबले विपक्ष को गोलबंद करने के इरादे से निकली ममता बनर्जी को महाराष्ट्र से उस तरह का समर्थन नहीं मिला जिसकी उन्होंने उम्मीद लगा रखी थी। वहां उनकी एनसीपी और शिवसेना के नेताओं से मुलाकात हुई। शिवसेना ने तो खुलकर कह दिया है कि कांग्रेस के बगैर बीजेपी के खिलाफ कोई भी विपक्षी गठबंधन बीजेपी को ही फायदा पहुंचाने वाला है। कहा जा रहा है कि विपक्ष को गोलबंद करने कोशिश में ममता बनर्जी अगर कांग्रेस के खिलाफ मोर्चा नहीं खोले हुए होती तो शायद उन्हें समर्थन मिल सकता था। कांग्रेस के खिलाफ इन दिनों ममता बनर्जी ने जिस तरह से हल्ला बोल रखा है, उसमें एनसीपी और शिवसेना किसी भी तरह टीएमसी के साथ खड़ी होते नहीं देखना चाहती है। वजह यह है कि महाराष्ट्र की गठबंधन सरकार चलाए रखने के लिए कांग्रेस एक समर्थन हर हाल में चाहिए। कांग्रेस की समर्थन वापसी की स्थिति में सरकार नहीं चल सकती है। शिवसेना हो या एनसीपी, कांग्रेस के साथ रिश्ते खराब कर राज्य में चल रही गठबंधन सरकार के लिए कोई परेशानी नहीं खड़ना खड़ी करना चाहेगी और दोनों को मालूम है कि उनके टीएमसी पाले में खड़े होने को कांग्रेस किसी भी कीमत पर स्वीकार नहीं करेगी। टीएमसी का महाराष्ट्र में ऐसा कोई वजूद भी नहीं है जिसके लिए कांग्रेस से रिश्ते बिगाड़ने का जोखिम लिया जाए, खासकर तब जब लोकसभा चुनावों में दो साल से ज्यादा का समय बाकी हो और यह भी तय ना हो कि अन्य राज्यों के क्षेत्रीय दलों से ममता को कितना समर्थन प्राप्त है। वहीं उत्तराखंड में धामी सरकार ने पिछले दिनों देवस्थान बोर्ड को भंग करने का फैसला लेकर भले ही मंदिरों पर सरकारी नियंत्रण की वजह से पुरोहितों में पनपे गुस्से को खत्म करने की कोशिश की हो, लेकिन चुनाव के ठीक पहले पार्टी के अंदर खींचतान बढ़ गई है और लगातार अब बढ़ती ही जा रही है। आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए। बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहिए S P N nine news के साथ।